दिल्ली के मैदान पर संजू सैंसन के कॉंट्रोवर्शियल कैच आउट के अलावा भी ऐसा कुछ है जो सुर्खियों में बना हुआ है यहां तक कि उस व्यक्ति को सामने आकर इस मामले की सफाई भी देनी पड़ी है दिल्ली कैपिटल्स और राजस्तान रॉयल्स के बीच मुकाबले में अपनी टीम को सपोर्ट करना एक टीम के को ओनर को भारी बढ़ रहा है आपके स्क्रीन पर दिख रहे स्वयक्ति का नाम पार्थ जिंदल है जो दिल्ली टीम के को ओनर भी है और ये अकसर अपनी टीम को चीर करने के लिए स्टेडियम में जाया करते हैं और साथ मई को भी कुछ ऐसा ही हुआ लेकिन शायद इनका इस तरह सेलिबरेट करना संजू सेमसन के फैंस को रास नहीं आया क्या हुआ था मैदान पर पहले वो जान लेते हैं दरसल मैच के दोरान मुकेश कुमार की गेंद को संजू सेमसन ने छक्का मानने की कोशिश की लेकिन उसे बाउंडरी पर शेहोप ने पकड़ लिया इसके बाद थर्ड अमपायर ने चेक किया और चेक करते वक्त लापरवाही बरतते हुए कुछ सेकेंड में आउट करा दिया ये बात संजू को भी अच्छी नहीं लगी उन्होंने अमपायर से सवाल जवाब किया लेकिन फैसला नहीं बदला इधर स्टेंड में मौजूद पार्थ जिंदल चिला चिला कर कहने लगी कि आउट है आउट है फिर क्या ये वीडियो सोशल मीडिया पर आपकी तरह फैल ने लगा लोगों ने पार्थ के इस सेलिबरेशन को गलत ठहराना शुरू कर दिया अब हमें कॉमेट करके आप बताईए कि पार्थ का इस तरह सेलिबरेट करना सही था या उन्हें ट्रोल करना हालाकि इसके बाद पार्थ ने संजू सैमसन से मुलाकात भी की और उन्हें T20 विश्वकप में सेलेक्ट होने के लिए बधाई भी थी साथ ही अपने X प्लेटफॉर्म पे उन्होंने इस बादचीत से जुड़ा वीडियो भी शेयर किया जहां उन्होंने लिखा कि संजू सैमसन और राजस्तान टीम के को ओनर मनुज बादले के साथ बादचीत करके अच्छा लगा साथी दिल्ली को मैच जीतने के लिए बधाईयां भी थी कई लोगों के मन में अब सवाल है कि आखिरकार पार्थ जिंदल कौन है और ये दिल्ली टीम के को ओनर कैसे बने दरसल जिंदल फैंबली में जन्मे पार्थ को ये बिजनिस विरासत में मिला है लेकिन इसके लिए भी उन्होंने काफी मेहनत की है उन्होंने ब्राउन यूनिवर्सिटी और हावर्ड यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई की है पार्थ ने शुरुवात में JSW ग्रुप को बतोर एकनॉमिक एनलिस्ट के रूप में जॉइंग किया था इसके बाद कुछ वक्त बाद उन्हें JSW सीमेंट्स और JSW पेंट्स के मैनेजिंग डिरेक्टर क्या पद दिया गया इसके अलावा JSW स्पोर्ट्स के भी वो डिरेक्टर है 2018 में जब दिल्ली डेर डेविल्स के मालिक GMR गुरुप ने JSW स्पोर्ट्स को 550 करोर रुपए में टीम का 50% राइट्स जो है वो बेच दिये थे इसके बाद दिल्ली डेर डेविल्स का नाम बदल कर दिल्ली कैपिटल्स रखा गया और तब से दिल्ली कैपिटल्स का एक नया दौर शुरू हुआ इसके अलाबा ISL यानि की इंडियन सुपर लीग में बैंगलूर FC और प्रो कवर्डी लीग में हरयाना स्टीलर्स भी JSW स्पोर्ट्स ग्रुप ही ओन करता है पार्थ जिंदल इस वक्त 600 करोर के मालिक है साथ ही स्पोर्स में उनकी बेहद रुची भी है इसलिए कई बार हमने उन्हें स्टेडियम में एनिमेटेड वे में सेलिबरेट करते देखा है अब आप हमें कॉमेंट करके बताईए कि पार्थ जिंदल को अपनी टीम को सपोर्ट करना गलत था या नहीं तब तक के लिए बने रहे वनेड़ा हिंदी के साथ